नमस्कार सास्रीयका, अलस्सलाम वालेकुम रहमतुल्ला इवावरकातू, मैं हूँ राजेस मिश्रा और आप इसे में देख रहें मातरभू में टीवी, साते हो आज मैं बात कर रहा हूं ही रागोल्ड कंपनी के बारे में, तो जिसरी के साब लोग जानते हैं कि आज 24 अक्ट कर फाइल किया गया था और उसमें यह चिकर किया गया था कि कुछ केसे आनदा प्रदेस में हैं, जिसको भी इसके अंदर इंपलेट किया जाना चाहिए, उसके बारे में या पर उसका भी यहाँ पर उसकेज का लएक चाहिए, लेकिन जस्टिस सरीद अपी जी ने, इस मामल होगा उसी का जज्जमेंट यहां से आएगा तो इस वजह से आज की जो टेट थी जो फाइनल आर्गुमेंट होना था इस टेट को थोड़ा फारवर्ड कर दिया गया है कोट की तरफ से और 30 अक्टूबर की टेट दे दी गई है यानि 30 अक्टूबर दिन बुदवार को यह जायेंट हो जाएगा उसके भाद 30 अक्टूबर को ही इसका जजमेंट आने की पूरी उम्मीद है और 30 अक्टूबर को जजमेंट नहीं आता are तो नस्दी की एक दो तिन या जो भी नियरे स्टेट कोट ताय करेगा उस नियरे स्टेट को इस पूरे केस का फैसला आ जाएगा और दूसरी बात है कि 6 नौंबर को बामबे आई कोट के अंदर या सफाई और केस क्लबिंग के मामले की का जज्जमेंट आना है और 7 नौंबर को निजान पूरा वाले मामले का फाइनल जज्जमेंट आना है तो इस तरीके से तमाम जज्जमेंट से जो कियाने है तो जो भी जज्जमेंट आएगा और हैदराबाद ते लंगाना हाई कोट की जो भी अप्टेट होगी सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा मातरभू में टीव कोट आप इस जेन